हेलो बच्चों, Chemistry Page में आपका स्वागत है। तो इस साल NEET देने वालों के लिए आज मेरा आखिरी वीडियो है और इस वीडियो में मैं कुछ चैप्टर और उनके इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको रिवाइज करवाने वाला हूं। खासकर इसमें आपको P block, S block, metallurgy और कुछ सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो मैं इंक्लूड करने वाला हूं। Inorganic chemistry के चैप्टर मोस्ट ऑफ होंगे, जहां ज्यादा कंफ्यूजन है, जहां ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन्हीं चीज को मैंने यहां पर इंक्लूड किया है। तो चलो बच्चों फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो सबसे पहले बात करते हैं पी ब्लॉक से। पी ब्लॉक में क्या होता है, देखो इनके ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड का नेचर पूछा जाता है। तो बोरॉन के जो हाइड्रोक्साइड एंड ऑक्साइड है वो एसिडिक है और एल्यूमिनियम और गैलियम के हाइड्रोक्साइड और ऑक्साइड एम्फोटेरिक होंगे, बाकी इंडियम और थैलियम के बेसिक होंगे। ऊपर से नीचे आने पर बेसिसिटी बढ़ती रहेगी। क्लियर। उसके बाद बच्चों लीविस एसिड कैरेक्टर के बारे में पूछा जाता है। तो बी आई थ्री एक अच्छा लीविस एसिड है और बी एफ थ्री एक बुरा लीविस एसिड है। इसका रीजन क्या है, बी एफ थ्री में बैक बॉन्डिंग अच्छी तरह से होती है। क्लियर। उसके बाद बात करते हैं इनके कुछ फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में। एटॉमिक रेडियस में केवल जो एक्सेप्शन है वो ये है, एल्यूमिनियम का रेडियस ज्यादा होता है बजाय गैलियम के। आयोनाइजेशन एंथैल्पी में भी एक्सेप्शन आता है। देखो बच्चों बोरॉन की तो सबसे ज्यादा होती है लेकिन इंडियम की सबसे कम होती है, उसके बाद एल्यूमिनियम की गैलियम से ज्यादा होती है। इस चीज का हमेशा ध्यान रखना। और थैलियम की बोरॉन के बाद होती है। तो बोरॉन, थैलियम, गैलियम, एल्यूमिनियम और इंडियम। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पहले घटती है, यानी बोरॉन की सबसे ज्यादा होती है, एल्यूमिनियम की सबसे कम होती है, फिर धीरे धीरे ये बढ़ती जाएगी थैलियम तक। Plus one oxidation state inert pair आपने पढ़ा होगा। ऊपर से नीचे आने पर जो सबसे लास्ट एलिमेंट होगा उसकी प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे ज्यादा स्टेबल होगी। ठीक है, इसको बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो ये सारे ग्रुप में अप्लाई होता है। उसके बाद बात करते हैं और 15 ग्रुप एलिमेंट, N S three, P S three, A S S three, ये सारे के सारे हाइड्राइड है। चार प्रॉपर्टी यहां पर आपको पढ़नी है। एक तो बॉन्ड एंगल पढ़ना है, बॉन्ड स्ट्रेंथ पढ़नी है, थर्मल स्टेबिलिटी पढ़नी है और रिड्यूसिंग करेक्टर पढ़नी है। देखो बच्चों ये तीनों प्रॉपर्टी डिक्रीज होती है, बॉन्ड एंगल कम होता है, बेसिक स्ट्रेंथ भी कम होती है और थर्मल स्टेबिलिटी भी कम होती है। केवल और केवल रिड्यूसिंग कैरेक्टर बढ़ेगा, क्योंकि बच्चों थर्मल स्टेबिलिटी का मतलब है कि एच बॉन्ड को ब्रेक करना और एच को देना, तो एच जितना जल्दी देगा उतना रिड्यूसिंग कैरेक्टर बढ़ेगा। इसलिए तीन प्रॉपर्टी डिक्रीज होती है, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी इंक्रीज होती है। एसिडिक प्रॉपर्टी ऑफ ऑक्साइड ये बहुत ईजी है हमारे पास। जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती जाती है acidic property of oxide will be increase. जैसे नाइट्रोजन के ज्यादा होंगी, फास्फोरस के थोड़ा कम होंगे, आर्सेनिक के और कम होंगे। क्लियर। अगर एक ही नॉन मेटल है तो बच्चों एसिडिक प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, ऑक्सीडेशन नंबर पर। देखो एन टू ओ फाइव का ऑक्सीडेशन नंबर ज्यादा है, एन टू ओ का कम है, इसलिए इसकी एसिडिक प्रॉपर्टी कम होगी, इसकी एसिडिक प्रॉपर्टी ज्यादा होगी।
उसके बाद कर, बात करते हैं हेलाइड्स की प्रॉपर्टी, है ना। देखो बच्चों, स्टेबिलिटी ऑफ हैलाइड पर क्वेश्चन आता है तो जितना साइज का डिफरेंस कम होगा उतनी स्टेबिलिटी बढ़ेगी। यहाँ साइज डिफरेंस कम है, स्टेबिलिटी ज्यादा है। यहाँ साइज का डिफरेंस ज्यादा है तो स्टेबिलिटी कम है। क्लियर? तो यहाँ पर भी ऐसी कंसेप्ट इस्तेमाल होता है। बॉन्ड एंगल की जहां तक बात करें तो हैलाइड में पी आई थ्री का बॉन्ड एंगल ज्यादा होगा, पी एफ थ्री का बॉन्ड एंगल कम होगा। अब देखो बच्चों, हाइड्राइड ऑफ 16 ग्रुप, इस पर भी क्वेश्चन आता है। देखिए सबसे पहले बात करते हैं एसिडिक स्ट्रेंथ। तो एसिडिक स्ट्रेंथ और रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी दोनों एच आयन के निकलने पे डिपेंड करती है। तो एच आयन ऊपर से नीचे आने पर जल्दी निकलेगा, इसीलिए जो है बच्चों ये वाला ज्यादा अच्छा एसिडिक पावर रखेगा और रिड्यूसिंग कैरेक्टर भी इसका सबसे ज्यादा होगा। थर्मल स्टेबिलिटी हमेशा अपोजिट चलती है, ऊपर से नीचे आने पर थर्मल स्टेबिलिटी कम होती है। तो ये ऑर्डर इस तरह से आ गया। बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो देखो बच्चों इसमें थोड़ा एक्सेप्शन है, एच टू एस का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होता है, एच टू ओ का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है। क्लियर? फिर बात करते हैं ऑक्साइड ऑफ 16 ग्रुप, ये ऑक्साइड मैंने लिखे S O two, S C O two, T O two and P O O two. Clear? अब देखो बच्चों एसिडिक स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो डिक्रीज होती है एसिडिक स्ट्रेंथ ऊपर से नीचे और रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी भी डिक्रीज होती है। तो दोनों चीजें ऑक्साइड के केस में डिक्रीज होती है। अलग-अलग कंसेप्ट है, हाइड्राइड के केस में अलग है और ऑक्साइड के केस में अलग है। क्लियर? अब बात करते हैं ग्रुप 17, इस पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखो सबसे पहले एटॉमिक रेडियस है, एटॉमिक रेडियस तो ऊपर से नीचे बढ़ेगी, इस पे कोई एक्सेप्शन नहीं है। आयोनाइजेशन एंथैल्पी जो है ऊपर से नीचे घटेगी, ठीक है, ये भी बढ़िया है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऊपर से नीचे घटेगी, फ्लोरीन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी में थोड़ा सा एक टर्म्स आता है, सीएल की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी एफ से ज्यादा होती है, ध्यान रखना बच्चों, इसलिए सीएल, एफ, बी आर, आई और ET. Clear? Bond dissociation enthalpy आता है दो हैलोजन के बीच, तो देखो F2 की बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी Br2 और Cl2 से कम होती है, ध्यान रखना है। इसका रीजन क्या है बच्चों, साइज छोटा होने की वजह से इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन ज्यादा होता है, इसलिए ऑर्डर क्या होगा, Cl2, Br2, F2 तीसरे नंबर पर आ गया और I2 last high. Oxidising power का कोई एक्सेप्शन नहीं है, F2 की हमेशा ज्यादा होती है, I2 की हमेशा कम होगी, सेम टू सेम ऑर्डर। आगे बात करते हैं हाइलाइट्स की, ठीक है। देखो बच्चों सबसे पहले डायपोल मोमेंट, डायपोल मोमेंट किस पे डिपेंड करता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे, कोई एक्सेप्शन नहीं है। एच एफ की ज्यादा होगी, एच आई की कम होगी। थर्मल स्टेबिलिटी ऊपर से नीचे घटती है तो एच एफ की ज्यादा होगी, एच आई की कम होगी। एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी, देखो दोनों चीजें बच्चों साथ चलती है ना, एसिडिक स्ट्रेंथ और रिड्यूसिंग पावर। एच आई ज्यादा एसिडिक होगा और एच आई ज्यादा रिड्यूसिंग होगा, क्योंकि यहां पर एच का निकलना आसान हो जाता है। बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी किस पे डिपेंड करेगा, बॉन्ड लेंथ पे डिपेंड करेगा। बॉन्ड लेंथ कम होगी तो डिसोसिएशन एंथैल्पी ज्यादा होगी, सीधी सी बात है ना। तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी, एच आई ज्यादा होगा तो डिसोसिएशन एंथैल्पी कम होगी। एक चीज ध्यान रखना बच्चों, इनमें सब में एच एफ लिक्विड होता है क्योंकि उसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। ऑक्सो एसिड ऑफ हैलोजन, ठीक है, ऑक्सो एसिड ऑफ हैलोजन का अगर एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करें तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ने से मैंने आपको बताया था एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी, लेकिन Cl की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सब में सेम है। तो यहाँ पर क्या देखेंगे बच्चों, ऑक्सीडेशन स्टेट, यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस सेवन है, इसीलिए ये ज्यादा एसिडिक होगा, ये कम एसिडिक होगा। क्लियर। ऑक्सीडाइजिंग पावर की बात करें तो जस्ट अपोजिट हो जाता है, HClO is powerful oxidising agent than HClO4। और स्टेबिलिटी ऑफ आयन की बात करें तो ClO4 minus ion ज्यादा स्टेबल होगा due to the more resonance. अब बात करते हैं एस ब्लॉक के एलिमेंट की, इन्हीं से क्वेश्चन आते हैं, इन्हीं से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बेसिक नेचर ऑफ हाइड्रोक्साइड ऊपर से नीचे बढ़ेगा, ठीक है, ये ज्यादा बेसिक होगा, LiOH कम बेसिक होगा। हाइड्राइड की स्टेबिलिटी बच्चों उल्टा चलता है हमेशा, ठीक है, Li stable होगा क्योंकि साइज दोनों का कम है, ज्यादा एनर्जी जरूरत पड़ेगी उसको तोड़ने के लिए, ठीक है। वाटर में अगर आयनिक रेडियस की बात करें तो Li plus ज्यादा होगा क्योंकि इसकी हाइड्रेशन एंथैल्पी और हाइड्रेशन पावर सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। अगर बच्चों हम मोलर कंडक्टिविटी की बात करें तो जस्ट उल्टा हो जाएगा, जिसका रेडियस बड़ा होता है उसकी मोलर कंडक्टिविटी कम होती है, इसलिए सीएस की मोलर कंडक्टिविटी ज्यादा होगी क्योंकि इसकी मोबिलिटी ज्यादा होती है। रिएक्टिविटी टुवर्ड्स वाटर की बात करें तो सीएस जल्दी रिएक्शन करेगा बजाय Li के, क्योंकि ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव ज्यादा है। अब बात करें रिएक्टिविटी टुवर्ड्स हाइड्रोजन तो Li की ज्यादा होती है, सीएस की कम होती है। डेंसिटी की बात करें तो ऊपर से नीचे बढ़ेगी, सीधी सी बात है ना। अगर हम रिड्यूसिंग पावर की बात करें सोल्यूशन में, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसको ध्यान में रखना है ना। सोल्यूशन में बात करें तो Li की रिड्यूसिंग पावर सबसे ज्यादा और Na की सबसे कम, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना आप। उसके बाद आयनिक कैरेक्टर की बात करें तो ऊपर से नीचे बढ़ेगा, क्लियर, CSCl ज्यादा आयनिक होगा। कोवेलेंट कैरेक्टर की बात करें तो LiCl कम कोवेलेंट होता है, Li Fajans rule आपको पता होगा ना, छोटा कैटायन बड़ा एनायन। उसके बाद स्टेप सॉल्युबिलिटी इन वाटर की बात करें तो LiCl4, ClO4 ज्यादा सॉल्युबल होगा, क्यों? क्योंकि इसकी हाइड्रेशन एंथैल्पी Li की सबसे ज्यादा होती है। बेसिक नेचर की बात करें, सीधी सी बात है, ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड में सेम कंसेप्ट होगा, ऊपर से नीचे बेसिक प्रॉपर्टी बढ़ेगी। एटॉमिक एंड आयनिक रेडियस ऊपर से नीचे बढ़ने वाली है, ठीक है। आयोनाइजेशन एनर्जी ऊपर से नीचे कम होगी तो सीएस की कम होती है, Li की ज्यादा होती है। चलो अब बात करते हैं सॉल्ट ऑफ ऑक्सो एसिड, इनकी, अ, स्टेबिलिटी के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों देखो, अगर दोनों आयन का साइज बड़ा बड़ा है तो उनकी थर्मल स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, इसीलिए ऊपर से नीचे जाने पर इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर बढ़ने पर thermal stability of carbonate ion will be increase, इसलिए इसकी ज्यादा होगी, Li2CO3 की कम होगी। और बच्चों हाइड्रेशन एंथैल्पी पर ध्यान रखना हमेशा, ये Li की सबसे ज्यादा, Ni की उससे कम, Ki की कम, RBI की कम। जैसे जैसे साइज बढ़ता जाएगा किसी भी आयन की हाइड्रेशन एंथैल्पी कम होती जाएगी, कम साइज की हाइड्रेशन एंथैल्पी सबसे ज्यादा होती है। उसके बाद बात करते हैं reducing nature and electrode potential. देखो यहां पर गैस फेज और एक्वस फेज की बात करें, कंसेप्ट अलग होता है। गैस फेज में जो एल्कली मेटल की रिएक्टिविटी है वो सीएस की ज्यादा होगी, एलआई की कम होगी, क्योंकि सीएस आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाल देता है इन कंपैरिजन टू एलआई। लेकिन अगर लिक्विड फेज की बात करें तो वहाँ पर एलआई ज्यादा रिएक्टिव होगा बजाय Na के, तो Na सबसे कम रिएक्टिव होता है बच्चों बजाय Na। क्लियर। अब बात करते हैं हाइड्रेशन एंथैल्पी, सेकंड ग्रुप के एलिमेंट की बात करते हैं। वही काम, साइज छोटा होने से हाइड्रेशन एंथैल्पी बढ़ती है, बड़ा होने से हाइड्रेशन एंथैल्पी कम होती है। क्लियर। ऑक्साइड एंड हाइड्रोक्साइड का नेचर देखें तो बच्चों बीईओ जो बेरिलियम के ऑक्साइड एंड हाइड्रोक्साइड है दोनों ही एम्फोटेरिक नेचर के होते हैं। एम्फोटेरिक नेचर होने की वजह से कोवालेंट कैरेक्टर शो करते हैं। बाकी सारे के सारे हाइड्रोक्साइड और ऑक्साइड आयनिक नेचर होते हैं, यानी बेसिक कैरेक्टर के होते हैं, और ऊपर से नीचे आने पर बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा हाइड्रोक्साइड एंड ऑक्साइड। क्लियर। अब बात करते हैं सॉल्ट ऑफ ऑक्सो एसिड। तीन हमारे पास है, कार्बोनेट, सल्फेट एंड नाइट्रेट। इनकी सॉल्युबिलिटी एंड थर्मल स्टेबिलिटी पे क्वेश्चन आता है। ठीक है, सॉल्युबिलिटी किस पे डिपेंड करती है? हाइड्रेशन एंथैल्पी पे। तो बच्चों देखो, सॉल्युबिलिटी ऊपर से नीचे घटेगी क्योंकि साइज बढ़ रहा है। ठीक है, अच्छा यहाँ इधर करना है, सॉल्युबिलिटी ऊपर से नीचे घटेगी तो बीओ ज्यादा सॉल्युबल होगा और B A C O three कम सॉल्युबल होगा। सब में ऐसे ही कंसेप्ट आता है। क्लियर। सॉल्युबिलिटी में ये कॉन्सेप्ट है। थर्मल स्टेबिलिटी में जस्ट अपोजिट होता है। थर्मल स्टेबिलिटी ऊपर से नीचे बढ़ती है क्योंकि दोनों का साइज सिमिलर हो रहा है, तो सिमिलर साइज होने की अट्रैक्शन फोर्स बढ़ेगा तो थर्मल स्टेबिलिटी बढ़ेगी। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं मेटलर्जी में। देखो मेटलर्जी में आपको मैंने एक छह पॉइंट लिखे, बस इन्हीं को ध्यान में रखना है। देखो डिस्टिलेशन कौन से मेटल के लिए होता है? जिन मेटल का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, जैसे जिंक और मरकरी। लिक्वेशन, लिक्वेशन लेड और टिन के लिए यूज किया जाता है। जोन रिफाइनिंग, इस पर कई बार क्वेश्चन आया है। जोन रिफाइनिंग सेमीकंडक्टर के लिए यूज होता है, जैसे germanium, silicon, boron, gallium and indium. Vapour phase refining, अभी जेडब्ल्यू में क्वेश्चन पूछा गया था वेपर फेज रिफाइनिंग से। दो प्रोसेस होते हैं, मॉन्ड प्रोसेस जो निकल के लिए होती है एंड वन आर्केल मेथड जो जिरकोनियम एंड टाइटेनियम के लिए होती है। क्रोमेटोग्राफिक मेथड में एड्सॉर्प्शन फिनोमेना काम करता है, A L two O three इसमें एड्सॉर्बेंट काम होता है। क्लियर। इलेक्ट्रोलाइसिस में जेड एन और सी you metal का इलेक्ट्रोड बना के वहाँ पर एक्सट्रैक्शन किया जाता है। क्लियर। अब बच्चों देखो, आपको इसमें मेटल के और पढ़ने, वो मैंने नहीं लिखे, लेकिन एलॉय के बारे में जरूर पढ़ना है। अभी एलॉय से एक क्वेश्चन पूछा गया था, खासकर बच्चों स्टील के बारे में, है ना। स्टील का कंपोजिशन क्या होता है, निकल का कम, निकल स्टील का कंपोजिशन क्या होता है, उसके बाद ब्रॉन्ज का कंपोजिशन क्या होता है, मैग्नेलम का, ड्यूरालिम का, और खासकर ब्रास और ब्रॉन्ज का कंपोजिशन, वो आपको पढ़ना है। ठीक है बच्चों, देखो ये फटाफट से ये नोट करते जाओ, ये कंपोजिशन आपको पढ़ना है, साथ में ये भी पढ़ना है कि कौन-कौन से मेटल इसमें इंक्लूड होते हैं। क्लियर।
अब बात करते हैं आयरन की फॉर्म। तीन टाइप का आयरन होता है, pig iron, cast iron and wrought iron. उसमें से रोट आयरन सबसे ज्यादा प्योर फॉर्म होता है। और बच्चों आयरन में जो इंप्योरिटीज होती है वो किसकी होती है, कार्बन की होती है। पिग आयरन में चार परसेंट कार्बन होता है, कास्ट आयरन में तीन परसेंट कार्बन होता है और रोट आयरन में ये कार्बन जीरो पॉइंट टू से लेकर जीरो पॉइंट फाइव परसेंट तक ही रह जाता है। कई बार क्वेश्चन आता है इससे। उसके बाद आते हैं लीचिंग। सिल्वर एंड गोल्ड का हम लीचिंग मेथड से एक्सट्रैक्शन करते हैं। इसमें बच्चों हम NaCN और KCN का यूज करते हैं। तो ये एक सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। और उसके बाद जिंक सबसे इंपॉर्टेंट है ना, जिंक। जिंक एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है जो कि उस सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स से उस मेटल को अलग कर देता है, तो इसको बोलते हैं लीचिंग। उसके बाद है फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड। इससे भी जे डबल ई में क्वेश्चन आया था। कौन से टाइप के ओर के लिए होता है, सल्फाइड ओर के लिए होता है, जैसे गैलेना हो गया, कॉपर पायराइट्स हो गया एंड जिंक ब्लेंड हो गया, ठीक है। और इसमें बच्चों डिप्रेसेंट का यूज करके हम दो सल्फाइड ओर को भी अलग कर सकते हैं, ZNS और PBS को भी अलग कर सकते हैं। क्लियर। उसके बाद है डीएनएफ ब्लॉक में नेचर ऑफ ऑक्साइड के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो फैजान रूल आपने पढ़ा होगा कि जैसे जैसे जो है मेटल का साइज कम होता जाएगा वैसे वैसे उसकी आयनिक करेक्टर कम होती जाएगी, यानी कोवेलेंट करेक्टर बढ़ता जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इनके, अ, ऑक्साइड के एसिडिक एंड बेसिक नेचर की। तो बच्चों जो ऑक्सीडेशन नंबर जिसका कम है वो बेसिक नेचर होगा और जैसे जैसे ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता जाएगा वो एसिडिक नेचर होगा। बस ये ध्यान रखना कि M N O two amphoteric होता है। और जहां तक क्रोमियम की बात करें तो ये दो प्लस थ्री प्लस फोर वाले एम्फोटेरिक होते हैं, छोटा वाला बेसिक होता है, बड़ा ऑक्सीडेशन नंबर वाला एसिडिक होता है। बस थोड़ा रिमाइंड रखना है। उसके बाद बात करते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो दो टाइप की आइसोमेरिज्म में होती है। आइसोमेरिज्म से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म। चार टाइप की स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म होती है। नंबर वन आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म। इसमें क्या करते हैं बच्चों, जो हमारे पास काउंटर आयन है वो कभी लाइगेंड बन जाता है और लाइगेंड काउंटर आयन बन जाता है। देखो इसमें SO4 अंदर जाएगा और OH2 बाहर आ जाएगा। तो ये इसकी पहचान है, ध्यान रखना। आयोनाइजेशन में काउंटर आयन को लाइगेंड बनाना, लाइगेंड को काउंटर आयन बनाना, सब में आपको इसी टाइप के एग्जाम्पल मिलेंगे। कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म में, कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म में क्या होता है, जो मेटल होता है वो अपने लाइगेंड को चेंज करता है। देखो यहाँ CO के साथ NH3 है, Cr के साथ CN है, अगली बार Cr के साथ NH3 हो गया, CO के साथ CN हो गया। बस इसी पॉइंट को याद रखना है। लिंकेज आइसोमेरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, ये खास तरह के लाइगेंड में होते हैं। एक तो बच्चों NCS ऐसा लाइगेंड होता है और दूसरा NO2 ये लाइगेंड होता है। इन्हीं दो लाइगेंड में ही लिंकेज आइसोमेरिज्म पाई जाती है। हाइड्रेट आइसोमेरिज्म के लिए वाटर चाहिए, वाटर कभी लाइगेंड बन जाता है, कभी काउंटर आयन बन जाता है। देखो यहाँ पर लाइगेंड है और यहाँ पर काउंटर आयन है।
क्लियर? उसके बाद बात करते हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। इस पर कई बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का ऑर्डर क्या है। तो इसमें बच्चों आपको लाइगेंड मिलेंगे, तरह तरह के लाइगेंड मिलेंगे जिनका ऑर्डर जो है एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट, वो कितनी लाइट को एब्जॉर्ब कर रहे हैं उसके बेसिस पे दिया गया है। तो यहाँ पर जो है strong field ligand and weak field ligand. H two O को मिडिल में ले लो तो एच टू ओ के इधर जितने हैं बच्चों उसको बोलते हैं स्ट्रॉन्ग फील्ड लाइगेंड, और एच टू ओ के लेफ्ट हैंड साइड जितने हैं this is called weak field ligand. Clear? तो यहाँ पर सीओ सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फील्ड लाइगेंड, फिर सी एन, फिर ई एन, फिर एन एस थ्री, फिर एन सी एस, और एच टू मिडिल में रख लिया। और उसके बाद जितने भी हेलोजन होते हैं वो सारे के सारे वीक फील्ड लाइगेंड होते हैं। क्लियर? अब बात करते हैं ज्योमेट्रिकल और सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म की। सबसे पहले बात करते हैं स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में। ये चार एग्जांपल मैंने आपके सामने रखे हैं, M A two B two type, M A two B C type, है ना, एम ए बी यानी बाइडेंटेड लाइगेंड है यहाँ पर, और चारों लाइगेंड अगर अलग-अलग होते हैं तब भी जाके ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म बनती है। क्लियर? स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स अगर ऐसा हो, एम ए फोर है, M A B three type है या M A three B type है, वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करेगा। और बच्चों टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स भी ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करते हैं, केवल स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स और ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स, है ना। तो अब ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात करते हैं। यहां पर भी देखिए इस टाइप के चार दो दो चार का कॉम्बिनेशन, ठीक है, बाइडेंटेड लाइगेंड हो या फिर यूनिडेंटेड के दो लाइगेंड हो, यहाँ पर यूनिडेंटेड दो अलग-अलग हो और एक बाइडेंटेड लाइगेंड हो, यहाँ पर तीन तीन का कॉम्बिनेशन आता है। तो इस तरह की आपको टाइप मिलते हैं तो वहां पर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो होगी। ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म कब शो नहीं करेगा, जब छह के छह लाइगेंड एक ही जैसे हो या पांच के पांच एक जैसे हो, है ना, याद रखना इस टाइप। ऑक्टाहेड्रल लाइगेंड में अगर बच्चों छह के छह अलग टाइप के लाइगेंड हो तो वहां पर जो है पंद्रह जी आई बनेंगे। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की बात करें तो मोस्टली ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देखने को मिलती है, यहीं से क्वेश्चन ज्यादा आता है। देखो तीन बाइडेंटेड लाइगेंड हो या दो बाइडेंटेड लाइगेंड हो, दो यूनिडेंटेड लाइगेंड हो, ठीक है, इसी टाइप का ये तीन टाइप बस आपको ध्यान में रखने, इन्हीं तीन टाइप में आपको ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देखने को मिलती है। क्लियर? अगर बच्चों ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में हेक्साडेंटेड लाइगेंड होता है तो वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करता है, और मोस्टली स्क्वायर प्लेनर और टेट्राहेड्रल कभी भी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करते हैं क्योंकि इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है। अब बात करते हैं inner and outer orbital complexes. ये मोस्टली आपको वीबीटी यानी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में मिलेगा, ठीक है। इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्सेस को हम लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बोलते हैं। यहां पर जो है इनर डी यूज होते हैं तो D two S P three hybridization होगा, ठीक है। और हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस में आउटर डी ऑर्बिटल यूज होते हैं तो वहां पर एस पी।
Three D two hybridization होगा। और मैंने एग्जांपल आपके सामने ये लिखे हैं, तो फटाफट ये एग्जांपल एक बार देखते जाओ, कौन इनर है कौन आउटर है, कौन लोअर स्पिन कॉम्प्लेक्स है कौन हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनाता है। अब बच्चों वार्नर थ्योरी से बहुत इजी क्वेश्चन आता है, इस बार जे डबल ई में इससे एक क्वेश्चन पूछा गया था। इसके क्वेश्चन पूछने का क्या तरीका है, देखो ऐसा कोई कॉम्प्लेक्स होता है उसके बाहर जो है क्लोराइड, ये बोलता है कि कितने क्लोराइड कितने AgCl के मॉलिक्यूल बनेंगे, तो जितने हमारे पास काउंटर आयन में क्लोरीन होंगे उतने ही जाके आयोनाइज हो जाएँगे, तो उतने आयोनाइज हो जाएँगे तो उतने AgCl के मॉलिक्यूल बनेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये एग्जांपल आपके सामने मैंने दे रखा है। जैसे यहाँ पर तीन Cl बाहर है तो तीन AgCl बनेंगे, यहाँ पर दो Cl बाहर है तो दो AgCl बनेंगे, यहाँ पर एक Cl बाहर है AgCl बनेगा, यहाँ पर कोई भी Cl बाहर नहीं है तो AgCl यहाँ पर ना के बराबर नहीं बनेगा। नेक्स्ट हमारे पास है हाइब्रिडाइजेशन और ज्योमेट्री और उसके एग्जाम्पल। ठीक है, sp हमेशा लीनियर होता है और ये दो एग्जाम्पल है। sp2 planar होता है और ये एग्जाम्पल है। sp3 tetrahedral होता है और एग्जाम्पल है। बच्चों टेट्राहेड्रल पे बहुत बार क्वेश्चन आया है, खासकर निकल टेट्राकार्बोनिल वाला है ना, और ये इन दोनों को, इन दोनों को तो आपको ध्यान में रखना है, these are tetrahedral and sp3। उसके बाद है स्क्वायर प्लेनर यानी dsp2, तो इस पर भी कई बार पूछा जाता है। ठीक है, निकल CN4 वाला और CuNH3 4 वाला, क्लियर। उसके बाद है dsp3 यानी trigonal bipyramidal, FeCO5 CuCl5, sp3d square pyramidal SbF5, ये तो कम ही पूछा जाता है। अब ऑक्टाहेड्रल पर ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है आपको। ऑक्टाहेड्रल दो टाइप के होते हैं, inner and outer, D two S P three and S P three D two. ठीक है, इनर वाले देखो अभी मैंने एग्जांपल बताए थे, ठीक है, और आउटर वाले ये वाले हैं। तो ये एग्जाम्पल और उसकी ज्योमेट्री और उसका हाइब्रिडाइजेशन पूछा जाता है वीबीटी। उसके बाद केमिकल बॉन्डिंग में एमओटी से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो एमओटी में आपको बता ही देता हूं, H2 plus H2 H2 minus, ठीक है, हाफ वन वन, ये बच्चों इसका बॉन्ड ऑर्डर है। ठीक है, और इसमें पहला वाला पैरामैग्नेटिक होता है, दूसरा वाला डायमैग्नेटिक होता है, ये पैरामैग्नेटिक, यानी दोनों इसके आयन प्लस और माइनस वाले पैरामैग्नेटिक हो गए, केवल H2 diamagnetic होता है। क्लियर। अब बात करते हैं B2, B2 exist नहीं करता है क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर जीरो होता है। B2 exist करता है, इसका बॉन्ड ऑर्डर एक होता है, it will be paramagnetic. C2, C2 diamagnetic होता है, बॉन्ड ऑर्डर दो होता है। एक चीज का ध्यान रखना बच्चों, C डबल बॉन्ड C दोनों ही क्या होते हैं, पाई बॉन्ड होते हैं, कोई भी सिग्मा बॉन्ड नहीं होता है, ये कई बार पूछा जाता है। उसके बाद बात करते हैं O2 और N2, है ना, और कुछ हेटेरो एटॉमिक मॉलिक्यूल की। तो O2 plus O2, O2 minus N, O2 minus two, तो बॉन्ड ऑर्डर धीरे धीरे कम होता जाएगा, ढाई, दो, डेढ़ और एक। ठीक है, सारों के सारों की स्टेबिलिटी बॉन्ड ऑर्डर के कम होने से कम होती है, इस चीज का ध्यान रखना। एक चीज ध्यान रखना, पहले के तीन पैरामैग्नेटिक है और लास्ट का O2 minus two diamagnetic है। N2 के केस में जस्ट अपोजिट हो जाता है। देखो बच्चों, N2, N2 plus N2 minus N, N2 minus minus, तीन, ढाई, ढाई, दो, क्लियर, सारे स्टेबल होते हैं। पहले के पहले के एक, सॉरी है ना, पहले का एक डायमैग्नेटिक होगा, यानी एन टू डायमैग्नेटिक होगा, बाकी के तीनों पैरामैग्नेटिक होंगे, यानी जितने भी हमारे पास आयन है वो पैरामैग्नेटिक होंगे। क्लियर। और बच्चों बॉन्ड ऑर्डर की बात करें तो बॉन्ड ऑर्डर जैसे जैसे कम होता जाएगा स्टेबिलिटी भी कम होती जाएगी। वहीं अगर एनओ की बात करें तो एनओ का बॉन्ड ऑर्डर ढाई पैरामैग्नेटिक, एनओ प्लस का तीन डायमैग्नेटिक, एनओ माइनस का दो एन पैरामैग्नेटिक। क्लियर। सीओ की बात करें तो बॉन्ड ऑर्डर तीन होता है डायमैग्नेटिक, सीएन की बात करें तो ढाई पैरामैग्नेटिक, सीएन माइनस की बात करें तो तीन डायमैग्नेटिक। अब कुछ केमिकल टेस्ट भी पूछे जा सकते हैं, कई बार थोड़ा सा इस पर क्वेश्चन आता है, जैसे अल्कोहल के लिए, अल्कोहल के बच्चों सीरिक अमोनियम नाइट्रेट ये टेस्ट होता है, और ल्यूकास टेस्ट से भी हम इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फिनॉल के लिए याद रखना बच्चों F E C L three test होता है। कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट होता है। एल्डिहाइड और कीटोन के लिए टॉलेंस टेस्ट होता है, फेलिंग टेस्ट होता है, बेनेडिक्ट टेस्ट होता है। और एल्डिहाइड और कीटोन को आप इन तीनों से डिफरेंशिएट तो करोगे करोगे, साथ में बच्चों देखो एल्डिहाइड और कीटोन के लिए एक आयोडोफॉर्म टेस्ट भी होता है जो C S three C O group की पहचान करता है। आयोडोफॉर्म टेस्ट के लिए केमिकल कौन से होंगे? आई टू और एन ए ओ एच। अब बात करते हैं पीरियोडिक टेबल में। देखो बच्चों पीरियोडिक टेबल में आयोनाइजेशन एंथैल्पी में थोड़ा सा एक्सेप्शन है। देखो जिन ऑर्बिटल या जिन एटम की, जिन एटम में हाफ फील्ड या फुल फील्ड और इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उनकी स्टेबिलिटी थोड़ा सा बढ़ जाती है, उनकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी थोड़ा सा बढ़ जाती है। तो इस चीज का ध्यान रखना। देखो वैसे हम लेफ्ट से राइट की तरफ जाएंगे तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी बढ़ती है, लेकिन बच्चों यहां देखो एन की ज्यादा होती है ओ से, बस ये ध्यान रखना, और बेरिलियम की ज्यादा होती है बी से, बस ये ध्यान। उसी तरह जो है थर्ड ग्रुप में भी ऐसी होता है, मैग्नीशियम की ज्यादा होगी एल्यूमिनियम से और फास्फोरस की ज्यादा होगी सल्फर से, बस यही दो एक्सेप्शन है। क्लियर। वहीं अगर हम इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात करें तो क्लोरीन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी करने वाला एलिमेंट, ठीक है। तो बच्चों अगर हम सेकंड ग्रुप की बात करें तो fluorine, oxygen, carbon, beryllium, lithium, लेकिन नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पॉजिटिव होती है, इसीलिए नाइट्रोजन और बेरिलियम सबसे कम इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी वाले एलिमेंट है। क्लियर हो गया। देखो लिथियम बेरिलियम से ज्यादा आ गया, तो नाइट्रोजन और बेरिलियम का ध्यान रखना, positive electron gain enthalpy. Same उसी कंसेप्ट में मैग्नीशियम आ गया, मैग्नीशियम की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी पॉजिटिव होती है। यानी जिन एटम में एग्जैक्टली हाफ फील्ड या फुल फील्ड ऑर्बिटल होते हैं तो वहां पर रिपल्शन होने की वजह से इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पॉजिटिव हो सकती है, लेकिन फास्फोरस के केस में नेगेटिव होता है, ध्यान रखना। क्लियर। तो ये ऑर्डर फटाफट से आप नोट कर लो। एक चीज हमेशा ध्यान रखना बच्चों कि कुछ एलिमेंट ऐसे हैं जहां पर second group, sorry third group की electron gain enthalpy second group से ज्यादा होती है, जैसे क्लोरीन की ज्यादा होती है फ्लोरीन से, सल्फर की ज्यादा होती है ऑक्सीजन से, फास्फोरस की ज्यादा होती है नाइट्रोजन से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब बात करते हैं बायोमोलिक्यूल में। अभी अभी रिसेंटली जे डबल ई में बायोमोलिक्यूल से एक क्वेश्चन आ रखा है। देखो बायोमोलिक्यूल में सबसे पहले आपको ग्लूकोज की रिएक्शन पढ़नी है। ग्लूकोज की एच आई के साथ रिएक्शन होगी तो रिडक्शन होगा तो एनहेक्सिन बनेगा। NH2OH और HCN के साथ रिडक्शन हो, रिएक्शन होगी तो यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगी तो CHO किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एक एडिशन प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसे केवल यहाँ पर हो रखा है, है ना। देखो ब्रोमीन वाटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वो केवल CHO group को सी डबल एच में कन्वर्ट करेगा, this is called gluconic acid. Acetic anhydride किसके लिए इंपॉर्टेंट है, OH के लिए इंपॉर्टेंट है। तो जितने ज्यादा OH होंगे उतना ज्यादा एसिटिक एनहाइड्राइड कंज्यूम होगा। तो 5 OH है तो 5 यहाँ पर एसिटेट ग्रुप लग जाएँगे, पेंटा एसिटेट बन जाएगा। वहीं अगर बच्चों हम ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन करें HNO3 से, तो HNO3 क्या करेगा, ग्लूकोज को सैकरिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा। लास्ट का C double C H two O H और पहले सी एच ओ एच दोनों ही कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो ब्रोमीन वाटर और HNO3 से ऑक्सीडेशन कराने में फर्क होता है। ब्रोमीन वाटर में केवल एक ही ग्रुप कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होगा, लेकिन नाइट्रिक एसिड से दोनों ग्रुप अल्कोहल और अल्डिहाइड कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएँगे। क्लियर। अब बात करते हैं रिड्यूसिंग शुगर और नॉन रिड्यूसिंग शुगर। इस पर कई बार क्वेश्चन आता है, ठीक है बच्चों। रिड्यूसिंग शुगर में सारे के सारे मोनोसैकेराइड्स रिड्यूसिंग शुगर है। डाइसैकेराइड्स में सुक्रोज को छोड़कर, मैं सुक्रोज यहां लिख रहा हूं ना, sucrose is non reducing sugar, clear. और डाइसैकर, मोनो डाइसैकेराइड में अगर हम बात करें, बात करें माल्टोज, लैक्टोज और ये सुक्रोज तो हो ही गया यहाँ पर, ठीक है, सुक्रोज तो नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, तो माल्टोज और लैक्टोज दोनों ही रिड्यूसिंग शुगर है। सारे के सारे पॉलीसैकेराइड नॉन रिड्यूसिंग शुगर होते हैं। तो सुक्रोज और पॉलीसैकेराइड का ध्यान रखना। पॉलीसैकेराइड यानी स्टार्च, ग्लाइकोजन, सेल्यूलोज। अच्छा, इस पर जो है म्यूटा रोटेशन वाला कंसेप्ट भी आता है। तो जैसे जैसे बच्चों रिड्यूसिंग शुगर होती है तो वो म्यूटा रोटेशन फिनोमेना शो करेगी, लेकिन जो नॉन रिड्यूसिंग शुगर होती है वो म्यूटा रोटेशन फिनोमेना भी शो नहीं करती है। क्लियर। अब बात करते हैं, आपको क्या पढ़ना है, जो भी डाइसैकेराइड होगा, पॉलीसैकेराइड होगा, उसकी यूनिट और उनका लिंकेज ध्यान रखना है ना। तो अगर मैं सुक्रोज की बात करूं तो ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, ठीक है। ग्लूकोज कौन सा होता है बच्चों, डी ग्लूकोज होता है, डी प्लस ग्लूकोज होता है। फ्रुक्टोज कौन होता है, माइनस फ्रुक्टोज होता है, है ना। Beta D fructopyranose, alpha D glucopyranose. तो ग्लूकोज का जो है यहाँ पर पहला कार्बन यूज होता है और फ्रक्टो, फ्रक्टोज का दूसरा कार्बन यूज होता है, यानी C one C two linkage. Maltose की बात करें तो ग्लूकोज ग्लूकोज होता है, यहाँ पर C one and C four linkage होती है। लैक्टोज की बात करें तो गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज होता है, गैलेक्टोज का सी वन, ग्लूकोज का सी फोर। स्टार्च की बात करें तो बच्चों ये अल्फा डी ग्लूकोज का बना होता है, दो टाइप के इसमें स्ट्रक्चर होते हैं, एमाइलोज एंड एमाइलोपेक्टिन, एमाइलोपेक्टिन है ना। एमाइलोज की बात करें तो स्ट्रेट चेन पॉलीमर है, एमाइलोपेक्टिन की बात करें तो straight and branch chain polymer है। एमाइलोज में केवल सी वन और सी फोर लिंकेज होते हैं, एमाइलोपेक्टिन में सी वन सी फोर के साथ C one and C six भी होती है। क्लियर? सेलुलोज की बात करें तो बच्चों सेलुलोज जो है बीटा डी ग्लूकोज का बना, बीटा डी ग्लूकोज का बना होता है। वहीं अगर हम ग्लाइकोजन की बात करें तो ग्लाइकोजन जो है स्टार्च के जैसे है, लेकिन ग्लाइकोजन जो है ज्यादा ब्रांच पॉलीमर है। सबसे important essential and non essential amino acid, इस पर जेडब्ल्यू में अभी क्वेश्चन आया था, तो एसेंशियल याद करो तो नॉन एसेंशियल अपना आप ही याद हो जाएंगे। जैसे मैंने आपको कोड बताया था वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन हॉल्ट, तो valine, isoleucine, methionine, phenylalanine, histidine, arginine, lysine, leucine, threonine and tryptophan. Very very important person halt, H A double L double T. Clear, याद रहेगा। चलो आगे बात करते हैं हार्मोन्स का केमिकल नेचर के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। स्टेरॉइड हार्मोन कौन सा है? Testosterone, estrogen and progesterone. Amines hormone कौन से है? टी थ्री, टी फोर और epinephrine and norepinephrine, adrenaline और एड्रेनालिन इसको बोलते हैं। पेप्टाइड हार्मोन्स कौन से हमारे पास? Oxytocin and vasopressin. Protein hormones कौन से? Insulin and glucagon. Glycoprotein hormones कौन से? L H and F S H. और इकोसनोइड्स कौन से हैं? प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो इनके केमिकल नेचर पर क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद करते हैं test for carbohydrates, Molisch test, Benedict test, Fehling test, Barfoed test, Seliwanoff test. Seliwanoff test पर अभी एक क्वेश्चन आया था जेडब्ल्यू में, ये कीटोज और हेक्सोज को आपस में डिफरेंशिएट करता है। और बच्चों पॉलीसैकेराइड के लिए आयोडीन टेस्ट होता है। वहीं प्रोटीन की बात करें तो biuret, xanthoproteic, Millon's and ninhydrin test protein के लिए। अब बात करते हैं केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ, इस पर भी क्वेश्चन आता है, बहुत इजी क्वेश्चन आता है, बस आपको याद रखना है। देखो अभी जेडब्ल्यू में पूछा गया था, एंटी हिस्टामिन दो टाइप के होते हैं बच्चों, है ना। एक एंटी हिस्टामिन वो है जो कि एसिडिटी को कंट्रोल करते हैं, जैसे सिमेटिडीन और रानिटिडीन, और दूसरे एंटी हिस्टामिन वो है जो कि एलर्जी, कफ, स्नीजिंग इन मैकेनिज्म को कंट्रोल करते हैं, जैसे ब्रोमफेनिरामाइन एंड टर्फेनाडाइन। तो हमारे जो खांसी की दवाई होती है उनमें एंटी हिस्टामिन ही मिलाए जाते हैं। उसके बाद है बच्चों एंटी डिप्रेसेंट, तो iproniazid and phenelzine, mild tranquilizer chlordiazepoxide and meprobamate, जो कि टेंशन को कम करने के काम आते हैं। बार्बिट्यूरिक एसिड, ये भी जो है ट्रैंक्विलाइजर ही होते हैं, लेकिन इनको हम स्लीप प्रोड्यूसिंग एजेंट भी बोलते हैं, नींद लाने की दवाइयां, Veronal, Amytal, Nembutal, Luminal and Seconal. उसके बाद है एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स, इसमें मोस्टली हार्मोन्स मिलाए जाते हैं, जैसे नॉरइथिंड्राइन एंड नॉर इथिनड्रोन और इथिनाइल एस्ट्राडायोल। क्लियर? अब एंटीबायोटिक के बारे में क्या पूछा, बैक्टीरियोसाइडल या बैक्टीरियोस्टैटिक, याद करना आपको। Penicillin, aminoglycoside and ofloxacin bactericidal है जो कि किल कर देती है बैक्टीरिया को, बैक्टीरियोस्टैटिक जो कि केवल उनकी ग्रोथ को इनहिबिट करती है, एरिथ्रोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन एंड क्लोरामफेनिकॉल। उसके बाद बच्चों narrow and broad spectrum antibiotic से भी क्वेश्चन आता है। पेनिसिलिन जी को याद करो, it is narrow spectrum antibiotic, बाकी इसके अलावा जितने भी एंटीबायोटिक है वो सारी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। पॉलीमर से क्या याद करना है, पॉलीमर किन मोनोमर से मिलकर बना होता है, बस। नायलॉन सिक्स के बारे में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। Hexamethylene diamine and adipic acid है, अमाइड टाइप का, पॉलीअमाइड टाइप का पॉलीमर है। नायलॉन सिक्स मोनोमर क्या है, कैप्रोलैक्टाम, ठीक है। Teflon polytetrafluoroethene C F two C F two, clear. Polyacrylonitrile जिसको हम पेन भी बोलते हैं, तो C S two double bond C H C N, vinyl cyanide है, इसको बोल सकते हैं। डेक्रोन और टेरिडीन, इस पर भी क्वेश्चन आता है। इथाइलिन ग्लाइकोल और टरथैलिक एसिड, ये टेरिलीन का पॉलीमर बनाता है। और बच्चों ये एस्टर टाइप का पॉलीमर है, एस्टर लिंकेज होती है इसमें। उसके बाद हम बात करते हैं बैकेलाइट, फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड का पॉलीमर होता है। पहले नोवोलैक बनता है जो कि स्ट्रेट चेन पॉलीमर है, उसके बाद ब्रांचिंग होती है तो तब बैकेलाइट बनता है। नियोप्रीन, ये सारे सिंथेटिक रबड़ है, नियोप्रीन, बुना एन और बुना एस। अच्छा देखो नियोप्रीन यानी क्लोरोप्रीन, क्लियर। तो क्लोरोप्रीन का two chloro one three butadiene और आगे जाके पॉलीमर बनाएगा, ठीक है। Buna N butadiene, one three butadiene and acrylonitrile. और ब्यूना एस में क्या होता है, वन थ्री ब्यूटाडाइन के साथ साथ क्या होता है, स्टायरीन, तभी N for nitrile, S for styrene. अब दो ऐसे पॉलीमर है जो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होता है, एक होता है पीएच बीवी और nylon two nylon six. PH BV में क्या होता है monomer, three hydroxy butanoic acid and three hydroxy pentanoic acid, ये भी एस्टर लिंकेज बनाता है। और नायलॉन टू नायलॉन सिक्स में ग्लाइसिन जो अमीनो एसिड होता है, अमीनो कैप्रोइक एसिड, क्लियर। तो बच्चों ये कुछ चैप्टर थे जहां पर कंफ्यूजन होता है, जहां पर एक्सेप्शन है, जहां पर ट्रेंड है, वो मैंने आपको बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो शेयर और लाइक करना मत भूलिए। अगर कहीं पर कुछ रह जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you very much.